नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पृथ्वीराज और आप देख रहे हैं दबंग आवाज़। दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जोधपुर के अंदर एक ऐसा प्राइवेट हॉस्पिटल के बारे में बताने वाला हूं जहां पर आप छोटे बच्चों का है जो इलाज करवा सकते हैं। जी हाँ, ये एक ऐसा हॉस्पिटल है जो सिर्फ और सिर्फ छोटे बच्चों के लिए बना हुआ है, यानी किड्स हॉस्पिटल है, जिसका नाम है neo kids hospital. Neo kids hospital नाम ही बच्चों पे लिखा हुआ है, किड्स पे, और उसके अंदर सारे सारे बच्चों के लिए सुविधाएं हैं, यानी कि ओपीडी है जो भी बच्चों के लिए है, आईपीडी वार्ड है, आईसीयू, एनआईसीयू, सब सुविधाएं हैं, सारी की सारी बच्चों के लिए ही हैं। जी हाँ, मैं कुछ दिन पहले है जो न्यू किड्स हॉस्पिटल में गया था एक बच्चे को दिखाने के लिए। आप ये फाइल देख सकते हैं न्यू किड्स की, इस प्रकार की है जो वो फाइल बनाकर भी देते हैं दोस्तों। तो इसके अंदर जो कागजात हैं फाइल में वो भी मैंने जो बाहर निकाल दिया आपको दिखाने के लिए। आ, वीडियो का मेन मकसद है आपको जानकारी देना कि भाई एक बच, छोटे बच्चों को दिखाने के लिए अगर हम सरकारी हॉस्पिटल नहीं जाके एक प्राइवेट हॉस्पिटल में जाना चाहते हैं, एक निजी अस्पताल में आप छोटे बच्चे को दिखाना चाहते हैं, तो वहाँ पर है जो कितना खर्चा लगता है और प्राइवेट हॉस्पिटल व्यवस्थाएं कैसी होती हैं और वहाँ का जो इलाज होता है वो कितना कारगर होता है, यानी किस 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 प्रकार का इलाज लगता है, बच्चे ठीक कितने जल्दी होते हैं, वो सब बातें हैं जो इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि न्यू किड्स हॉस्पिटल है जोधपुर के अंदर, उसका एड्रेस है पाल रोड पर, और पूरा एड्रेस न्यू किड्स का मैं आपको एक बार बता देता हूँ। उन्नीस एजी टावर, एजी टावर नाम से एक बिल्डिंग है, सुभाष नगर मोड़, मैन पाल रोड जोधपुर, पाल रोड जोधपुर पर ये हॉस्पिटल है जो बना हुआ है। तो दोस्तों इस हॉस्पिटल में आप जाएंगे तो वहाँ पर मैंने देखा कि लगभग सारी सुविधाएं हैं, यानी वहाँ पर मेडिकल है, ओपीडी है, डॉक्टर देखते हैं, बच्चों के स्पेशलिस्ट डॉक्टर है वो, और जांचें होती है वहाँ पर, जो जनरल टेस्ट होते हैं वो सब वहाँ पर हो जाते हैं, और उसके अलावा वार्ड है वहाँ पर बच्चों को भर्ती भी वो लोग हैं जो करते हैं। तो आज मैं आपको जनरल बात करने वाला हूँ। हम लोग जनरल दिखाने गए थे, जैसे ओपीडी में आप जाते हैं तो सबसे पहले अपने मन में ये भी सवाल रहता है कहीं ना कहीं कि भाई प्राइवेट हॉस्पिटल में जाएंगे तो वहाँ पर कितना खर्चा होगा, क्योंकि प्राइवेट हॉस्पिटल में थोड़ा है जो खर्चा भी ज़्यादा ही होता है। तो सबसे पहले अपन एक ये ओपीडी की स्लिप कटवाते हैं, ओपीडी पर्ची जिसको अपन कहते हैं, यानी इस पर्ची को कटवाने के बाद है जो डॉक्टर देखते हैं, तो ओपीडी स्लिप का वहाँ पर है जो चार्ज है ढाई सौ रुपये, दो सौ पचास रुपये की ये पर्ची कटती है। और इस पर्ची में क्या मिलता है आपको सुविधा, एक तो आप डॉक्टर को दिखा सकते हो इस पर्ची से, और डॉक्टर जो लिखता है वो दवाइयाँ जो खरीद सकते हो बाहर से। आ, तो पर्ची ये जो आप कटवाते हो ओपीडी स्लिप, वो तीन दिन के लिए वैलिड होती है, यानी एक पर्ची कटवाई ढाई सौ रुपये में, तीन दिन तक आप डॉक्टर को दिखा सकते हो, तीन दिन तक और तीन टाइम यानी तीन बार दिखा सकते हो। इस प्रकार की जो वहाँ पर सुविधा है दोस्तों। तो ये है जो ओपीडी स्लिप है। ओपीडी स्लिप लेने के बाद में आप बच्चे को डॉक्टर को दिखाएंगे। डॉक्टर को दिखाने के बाद डॉक्टर ने बच्चे को देखा जैसे ही, और उन्होंने लिख दिया कि भाई ये ये जांचें करो, तो जांचें भी हमने करवाई थी वहाँ पर।
डेंगू मलेरिया के टेस्ट कराए थे, डेंगू के टेस्ट, मलेरिया के टेस्ट और सीबीसी टेस्ट, ये तीन जांचें कराई थी। सीबीसी का चार्ज है दो सौ रुपये और ये पर्ची है जांचों की, आप देख सकते हैं। सीबीसी का दो सौ रुपये लगता है और एक सीआरपी होती है, सीआरपी का लगा ढाई सौ रुपये, डेंगू टेस्ट का लगा छः सौ रुपये और मलेरिया टेस्ट का लगा था डेढ़ सौ रुपये। यानी जांचों जांचों में हमारे कुल बारह सौ रुपये लगे थे। बारह सौ रुपये के जो टेस्ट हुए थे। टेस्ट का देखिए ऐसे है कि डॉक्टर जितने टेस्ट लिखते हैं, सब टेस्ट की रेट अलग अलग होती है, उसके हिसाब से जो भी लिखेंगे तो उसके पैसे आपके लगेंगे। जांचें करवाने के बाद में अपन बात करते हैं कि भाई जांचों की रिपोर्ट है जो न्यू किड्स हॉस्पिटल में कितनी देर से आती है। तो रिपोर्ट मेरे आई थी एक घंटे बाद में। डेंगू, मलेरिया और सीबीसी टेस्ट की रिपोर्ट थी वो एक घंटे के बाद में आई थी। पहले हमने वहाँ पर सैंपल दिया बच्चे का, जो नर्सिंग स्टाफ उन्होंने सैंपल लिया, उसके बाद में जो सैंपल होता है ब्लड का वो अंडरग्राउंड में लैब है वहाँ पर जमा कराया। और ये आप टेस्ट की जो रिपोर्ट्स हैं वो रिपोर्ट्स भी देख सकते हैं। ये जांचें हैं जो एक घंटे बाद में आ गई थी, आ, सारी नेगेटिव ही आई थी जांचें। तो उसके बाद में हम ये जांच की रिपोर्ट थी ये लेकर वापस है जो ओपीडी में डॉक्टर के पास में गए थे, तब डॉक्टर ने इसमें मेडिसिन लिखी थी। मेडिसिन में कुछ है जो दवाइयाँ लिखी, जो ओरल लिखी घर पे लेने के लिए जो बॉटल्स होती है दवाई की वो, और दो लिखे थे इंजेक्शन सुइया लगाने के लिए, दो दिन तक सुबह शाम सुबह शाम कुल मिला के चार इंजेक्शन लगे लिखे थे, कुल मिला के चार इंजेक्शन लिखे थे। और एक जो बफारा देते हैं, थोड़ा जुकाम था बच्चे को तो बफारा देते हैं, वो बफारा है जो लिखा था। तो ये जो अपन लगवाते हैं यानी कि सुइया लगवाना, बफारा लगवाना, इसका वहाँ पर अलग से हमसे कोई भी चार्ज है जो नहीं लिया गया, यानी कि जो नर्सिंग स्टाफ काम करते हैं उसका चार्ज वहाँ पे नहीं लिया गया। लेकिन एक बात वहाँ पर मैंने ये देखी दोस्तों कि अपन सरकारी हॉस्पिटल में जाते हैं तो वहाँ पर जैसे सुई हो गई, पट्टी हो गई, बैंडेज या फिर छोटी मोटी जो जनरल चीज़ें हो जैसे ग्लव्स हो गए। प्राइवेट हॉस्पिटल में आप अगर जाते हैं तो वहाँ पर ग्लव्स का भी चार्ज लगेगा, इंजेक्शन का भी चार्ज लगेगा, सीरीज़ का भी चार्ज लगेगा, छोटी छोटी बोटल्स आती है डिस्टिल्ड वाटर की, इस प्रकार आईवी मिक्स की, उन सब के मतलब पैसे लगेंगे वहाँ पर आपको। कुछ भी अगर टिश्यू पेपर भी लेना है तो टिश्यू भी बाहर मेडिकल से लाना पड़ता है, उसके भी पैसे उसमें साथ में जुड़ते हैं। तो उन्होंने लिख के दे दिया ये ये सामान लेके आओ, वो सब हम मेडिकल से लाए, फिर बच्चे के इंजेक्शन लगाए। ये बात है कि सर्विस के जो लगाने के हैं उसके पैसे नहीं लिए, शायद उसके पैसे है जो ओपीडी स्लिप में ही शामिल है। तो ये सब हमने वहाँ पर किया। उसके साथ साथ दोस्तों दूसरी बात मैं ये करता हूँ कि जो व्यवस्थाएँ मैंने वहाँ पर देखी, ऑब्जर्व करी और मुझे उसका रिव्यू भी देना था, इसलिए मैंने सारी पूछताछ भी वहाँ पर करी। तो एक जनरल चीज़ राजस्थान के अंदर अभी चल रहा है चिरंजीवी योजना, यानी कि अगर आप बच्चे को कहीं दिखाने जाते हो, भर्ती करते हो तो चिरंजीवी के अंदर भर्ती होता है तो इलाज थोड़ा प्राइवेट हॉस्पिटल में भी फ्री में हो जाता है। लेकिन न्यू किड्स हॉस्पिटल में चिरंजीवी योजना नहीं है, यानी कि वहाँ पर चिरंजीवी योजना लागू नहीं होती है। उसके साथ साथ में स्पेशलिस्ट डॉक्टर आपको लगभग हर टाइम मिल जाता है, यानी डॉक्टर का नाम तो वहाँ पर पाँच से छः लिखे हुए हैं, लेकिन वहाँ पर एक और दो डॉक्टर ही अवेलेबल थे।
और उन्होंने बताया भी ऐसे ही कि एक दो एक दो डॉक्टर एनी टाइम है जो वहाँ पर मिल जाता है। और वहाँ पर वार्ड भी है, वार्ड बने हुए यानी बच्चों को आप भर्ती कर सकते हो। आईसीयू भी है, जनरल वार्ड भी है, इस प्रकार के वार्ड भी न्यू किड्स हॉस्पिटल बने हुए हैं। वार्ड के साथ साथ में वहाँ लैब है, जाँचें होती हैं और बाहर ही मेडिकल बना हुआ है जहाँ सारी दवाइयाँ हैं वो भी आपको मिल सकती है। अब एक मेन मेजर बात ये करते हैं दोस्तों कि इलाज कैसा है। तो भाई इलाज की बात अब देखिए, मैं अपने भतीजे को दिखाने के लिए गया था, उसके सुइयाँ लगाई हमने, तीन इंजेक्शन लगाई, एक इंजेक्शन है जो नहीं लगाया था, तीन लगाने पर वो ठीक हो गया। अब आप इसे इत्तेफाक कहिए या फिर उस डॉक्टर को करिश्मा कहिए, कुछ भी कहिए, बच्चा कुल मिला के ठीक हो गया था। यानी कि ऑल ओवर रिव्यू ये है कि बच्चे के बुखार, जुकाम और खांसी की प्रॉब्लम थी वो है जो ठीक हो चुकी है। तो अच्छा लगा। बाकी अगर कुल जो लागत आई वहाँ पर, कुल खर्चा आया, इसकी मैं बात करूँ तो हमारे कुल खर्चा वहाँ पर आया था तेईस सौ रुपये, दो हज़ार तीन सौ रुपये, जिसमें बारह सौ रुपये की जाँचें हो गई और ढाई सौ रुपये की ओपीडी पर्ची हो गई और उसके साथ साथ दवाइयाँ हो गई, लगभग आठ सौ नौ सौ रुपये की जो दवाइयाँ थी, इंजेक्शन वगैरह वो सब है जो आए थे। दोस्तों आ, कैसा लगा आपको हमारा ये एक रिव्यू जो आपके लिए काफ़ी है जो हेल्पफुल रहा होगा I hope. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को है जो सब्सक्राइब करना और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना, ताकि भाई कोई हेल्प जिसको ज़रूरत हो हेल्प की उसको हेल्प मिल सके, पता चल सके कि भाई जोधपुर में आप बच्चे को दिखाना चाहते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल में तो क्या सिस्टम होता है, कौन सा हॉस्पिटल है। एक और हॉस्पिटल भी है neo kids hospital से थोड़ा आगे पाल रोड पर ही, जिसका नाम है रेडिएंट किड्स हॉस्पिटल। रेडिएंट नाम से वो भी बच्चों का ही है। मैं नेक्स्ट रेडिएंट का रिव्यू लाने वाला हूँ। रेडिएंट हॉस्पिटल में भी एक दिन जाऊँगा घूमने के लिए और वहाँ पता करूँगा कि क्या वहाँ पर सुविधाएँ हैं और किस प्रकार की व्यवस्था है, तो वो भी आपके लिए मैं लेके आऊँगा दोस्तों। और अगर आप चाहते हैं कि बच्चे का इलाज फ्री में कराएं, निःशुल्क कराएं, तो उसके लिए मैं अपने चैनल पे एक वीडियो डाल रखा है जोधपुर का उम्मेद हॉस्पिटल को लेकर। उम्मेद हॉस्पिटल में क्या व्यवस्थाएं हैं, कैसे चेकअप होता है, वो भी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। Thank you, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।